tahirgora के शो बिला तकल्लुफ़ में मैं haleemasadia आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। 2024 का आगाज़ वैसे ही दिनों से हुआ जैसे दिन हम पिछले कई बरसों से देख रहे हैं, लेकिन कैलेंडर बदल गया है। कैलेंडर बदलते ही सबसे पहले दहला देने वाली खबरें जापान से आईं। नए साल के पहले रोज़ ही वहाँ शदीद ज़लज़ला आया, फिर अगले रोज़ टोक्यो एयरपोर्ट पर दो जहाज़ टकरा गए। इसराइल हमास की लड़ाई गजा से बाहर फैलती हुई बैरूत पहुंच चुकी है। हमास का डिप्टी लीडर सालेह अल अरूरी इसराइली एयर स्ट्राइक्स में हलाक हो चुका है। रेड सी में यमनी हूतियों पर अमरीकी हमला हुआ। रूस यूक्रेन अपने अटैक बढ़ा रहे हैं। भारत में नया साल चढ़ते ही राम मंदिर के इफ्तिताह की तैयारियां जोर पकड़ गईं। एक मुसलमान राइटर ने राम मंदिर को बकवास कह दिया। पाकिस्तान के निगरान वज़ीर आज़म ने बलोच मार्च के रिश्तेदारों को दहशतगर्द कह दिया। आगाज़ तो एज़ यूजुअल जैसे होता है वैसे ही कई बरसों से जैसे हम देख रहे हैं वैसे ही है, लेकिन वक्त बदल गया, कैलेंडर बदल गया। कैलेंडर के बदलते ही सबसे दहला देने वाली खबरें सबसे पहले जापान से आईं और पहले रोज़ ही वहाँ शदीद ज़लज़ला आया। उसके बाद उस पे एयरपोर्ट पे दो जहाज़ टकरा गए। नए साल के आगाज़ में जापान से आने वाली इन दहला देने वाली खबरों के ऊपर आप क्या तबसरा करना पसंद करेंगे?
देखिए, इस पे क्या बात की जा सकती है, दुख की बात है। जापान के एक शहर में खौफनाक ज़लज़ला आया और सुनामी जैसी कैफियत पैदा हुई और वो साल का पहला दिन था। जापान देखिए, बात यह है कि एक लंबे अरसे से ज़लज़लों की सरज़मीन पे बना हुआ जजीरा नुमा मुल्क है। मैं इस वाक़े को कोई ग्लोबल वार्मिंग से नहीं जोड़ रहा। ये एक्चुअली वहाँ पे बहुत सारी जो साइंसदान हैं, जो माहिर अर्ज़ियात हैं, जो ज़मीन के धरती के माहिर साइंसदान हैं, वो बताते हैं कि बहुत सारी प्लेट्स हैं और जापान हमेशा से इस तरह की कंस्ट्रक्शन कर रहा है जिसे वो अर्थक्वेक प्रूफ वो जो है है कि वो वहाँ पे ज़लज़ले की सूरत में इमारतों को नुक, कम नुकसान पहुँचे। अब टोक्यो जैसा जो शहर है जो बहुत ही पॉपुलेटेड है, जो शायद 35 मिलियन लोगों का शहर है, खैर ये ज़लज़ला तो उससे बहुत दूर का एक शहर है जहाँ पे ये आया। तो जापान बहरहाल ज़लज़लों की ज़द में रहने वाला एक मुल्क है और फिर टोक्यो में जो वाक़या हुआ उससे अगले रोज़ दो जहाज़ आपस में टकरा गए, उस पर ही ज़मीन पे ही शुक्र है, अगर आसमान पे टकराते तो बहुत ही ख़तरनाक सूरत हाल थी। तो उससे क्या हुआ कि एक जहाज़ में 379 पैसेंजर्स थे, तो वो तो खैरियत से निकल आए, कुछ उस उनमें इंजर्ड हुए अब तक की जो खबरें हैं। मगर जो दूसरा जहाज़ था, जो असल में एक अमदादी जहाज़ था, जो अमदाद लेके जा रहा था जापान के उस शहर को जहां ये जल जलज़ला आया है, उस उस जहाज़ के अंदर जो क्रू था, अब तक की ख़बरों के मुताबिक पांच अफराद वो हलाक हो चुके हैं। तो बहरहाल नए साल का जो आगाज़ है, दुनिया में हमेशा से एक रीत है कि पहले रोज़ अगर कोई खौफनाक या कोई बहुत ही थोड़ी सी मुख्तलिफ बात हो तो वो ज़्यादा चर्चे का बायस बनती है। और पहला रोज़ जो है ज़लज़ले की सूरत में जापान के लिए भी अच्छा शगन नहीं है और दुनिया के लिए भी अच्छा शगन नहीं है। फिर दूसरे रोज़ जहाज़ टकराते हैं। तो जापान बहरहाल एक बहादुर मुल्क है जिसने जंगें भी लड़ी, ठीक है, उन जंगों में पहले उन्होंने ज़्यादतियाँ भी की, चाइनीज़ को मारा, ये भी था, फिर अमेरिका पे इन्होंने अटैक किए, लेकिन बहरहाल सहा सब कुछ इस कौम ने। बहादुर कौम है, मेहनती कौम है, फिर अपने आप को दुरुस्त किया। जो मेरे लिए इम्पोर्टेंट बात यह है कि जापान ने अपने आप को दुरुस्त किया। जापान जापानी अगर पहले उन्होंने जुल्म किया चीनियों पे, तो उन्होंने फिर अपनी ये रीत बदली। अगर उन्होंने अमेरिका पे हार्बर जो था, जो उनके अटैक्स थे, उसको उन्होंने रियलाइज़ किया। तो जापान की अब फॉर्मल आर्मी तो नहीं है, जो मुल्क में इस तरह के ज़लज़ले और इस तरह के इश्यूज आते हैं उस, उसके लिए उन्होंने एक आर्मी बनाई हुई है। तो बहरहाल एक बड़ी इकॉनमी का डेमोक्रेटिक एक अपने यूनिक कल्चर का देश है और वहाँ से साल के पहले दिन ये ऐसी खबरें आना ये अफसोस की बात है।
जापान हमेशा से साइंटिफिकली बहुत इम्प्रूव्ड नेशन के तौर के ऊपर सामने रहा है। नए साल में अब हम इसराइल और हमास की तरफ चलते हैं वापस, जो कि एक war जोन है। उसकी लड़ाई अब गज़ा से बैरूत तक फैलती जा रही है। हमास का डिप्टी लीडर साले अल अरूरी एक इसराइल एयर स्ट्राइक में Lebanon के अंदर हलाक हुआ है। हमास और फ़लस्तीन के हामी ये कहते हैं कि इसराइल के हमले जंगी जराइम हैं और इसराइल का ये कहना है कि अब वो हमास और दहशतगर्दी का ख़ात्मा किए बगैर चैन से नहीं बैठेंगे। सन 2024 के पहले महीने में आपको अब ये किस रुख की तरफ टर्न लेता नज़र आता है और क्या ये जंगी जुर्म कहला सकता है, इस ज़ुमरे में आएगा या क्या इसकी डायमेंशंस?
देखिए, इसके लिए South Africa International Criminal Court के पास गया हुआ है। उसने इसको जीनोसाइड करार दिया है, जंगी जुर्म करार दिया है। इसराइल अपने आप को वहाँ पे प्रोटेक्ट करेगा। अगर ये जंगी जुर्म है तो मैं ये समझता हूँ कि ये जंगी जुर्म जिसका इसका आगाज़ हमास की तरफ से हुआ है। Hamas is the instigator of war crime, not just war crime, terrorism, savagery. मुझे हैरत है कि लोग सिर्फ दो तीन महीनों में ही भूल गए हैं कि हमास ने क्या किया था। सात अक्टूबर की बात है, जब उन्होंने इजरायली घरों के अंदर घुस के बगैर ऐलान जंग किए बच्चों को जिस तरह पकड़ा, कत्ल किया, चंद घंटों के अंदर अंदर वो एक हज़ार से ज़्यादा औरतों को, छोटे बच्चों को उन्होंने कत्ल किया। ठीक है, अब बाईस तेईस हज़ार अब तक की ख़बरों के मुताबिक फ़लस्तीनी भी मारे जा चुके हैं, जो दुख की बात है। फिर ज़ाहिर है इसराइल ने एक बहुत ही शदीद गोलाबारी की और अभी भी जारी है। तो अगर ये जंगी जुर्म है तो इसका पहले तो इतलाक हमास पे होना चाहिए। अब इसराइल पे ये जो जंगी जुर्म की कोशिश है, मेरा नहीं ख्याल इसमें दुनिया कामयाब हो सकेगी। बोलने को तो बोलते रहेंगे, लेकिन इसराइल भी क्या करे? इसराइल को इस ना ख़त्म होने वाली टेररिज्म को डील तो करना है। अब बदकिस्मती से ठीक है कि बदकिस्मती से बाईस तेईस हज़ार लोग अब तक मारे जा चुके हैं। अब ये जंग है और ये जंग हमास ने की है इसराइल के ऊपर लागू, ये इसराइल ने हमास के ऊपर लागू नहीं की। अब ये कहना जी कि वो कब्ज़ा किया हुआ है उसने, इसराइल ने फ़लस्तीनी इलाकों पे, भाई ये दुनिया मूव ऑन करें, दुनिया के नक्शे बदल गए। अब आ, मतलब ख़ास तौर पर पाकिस्तान जैसे मुल्कों से ये बातें उठती हैं, बांग्लादेश का मैं प्रोटेस्ट देख रहा था कि वहाँ ये बातें हो रही हैं, हिंदुस्तान के मुसलमान भी प्रोटेस्ट करते हैं। मैं ये जानना चाहता हूँ अरब मुल्कों में ख़ास तौर पर ये जो बेशतर अरब मुल्कों में कोई प्रोटेस्ट नहीं हो रहा है फ़लस्तीन के हक़ में, ना इसराइल के ख़िलाफ़, सिर्फ मजम्मती बयान थोड़े बहुत आ रहे हैं कि भाई जंग सीज़ फायर होना चाहिए। अब पाकिस्तान जो मुल्क बना है ये क्या मतलब आसमान से बन गया था? कुछ अफ़गानिस्तान का हिस्सा इन्होंने तोड़ा, बलूचिस्तान पे कब्ज़ा किया, भारत को एम्प्यूटेट किया, पाकिस्तान बना, फिर पाकिस्तान से बांग्लादेश बना। तो भाई दुनिया में कितने नक्शे चेंज हुए हैं। इसी सेकंड वर्ल्ड वॉर के दौरान यूरोप के ये न, ये जो कंट्रीज़ हैं इनके ये नक्शे नहीं थे, बहुत सारे कंट्रीज़ के नक्शे चेंज हुए हैं। फिर, फिर सेकंड वर्ल्ड वॉर की क्या बात है, ये सोवियत यूनियन के ज़माने की बातें हैं कि जो सोवियत यूनियन एक बहुत सारे मुल्कों का एक यूनियन बना हुआ था, वो सारे इंडिपेंडेंट हो चुके हुए हैं। सोवियत यूनियन ने जिस तरह उन पर कब्ज़ा किया था, उस कब्ज़े के बाद जैसे योगोस्लाविया की मिसाल है, अब योगोस्लाविया में से ही कोई मेरा ख्याल है कई देश निकल चुके हुए हैं, कई नए देश बन चुके हैं।
तो अब ये फ़लस्तीनियों को भी ये सोचना होगा कि भाई ये हम कब तक पुराना ही राग अलापते रहेंगे कि जी ये हमारी धरती है। अच्छा ये उनकी धरती है तो फिर उस हिसाब से इसराइलियों की, यहूदियों की ये धरती तो कुछ तीन हज़ार, चार हज़ार साल पुरानी है।
अगर हम हिस्ट्री में ही पीछे चले जाएं फिर तो बहुत मुश्किल हो जाएगा ना।
बहुत मुश्किल हो जाएगा, मूव ऑन होना है।
तो हमें तो पॉलिटिकल पॉलिटिकल सॉल्यूशंस चाहिए उस वक्त के हिसाब से निस्बतन बेहतर। हम ये नहीं कहते कि हम कोई आइडियलिस्टिक कोई उसका वो कर दें, लेकिन हमें कुछ ऐसे सॉल्यूशंस चाहिए जो कि निस्बतन बेहतर और सबके लिए काबिल अमल भी हों।
काबिल अमल नहीं बन रहे इसलिए कि जब इस्लामिस्टों ने और ये मुस्लिम ब्रदरहुड और हमास टाइप ग्रुपों ने ये एक पकड़ लिया है वतीरा कि जी हम तो बस अपनी ही बीन बजाएंगे। अच्छा, ये सिर्फ हमास और मुस्लिम ब्रदरहुड की बात नहीं है, उनके जो हामी साउथ एशिया में मुस्लिम ग्रुप्स हैं, पाकिस्तान जिसमें नंबर वन है, भाई उनको समझना होगा कि वो वो किस मतलब एक आज़ाद फ़लस्तीन की बात करते हैं कि जी वो धरती उनकी थी, वो जिन धरतियों पे वो बैठे हुए हैं वो उनकी धरती नहीं थी। पहले तो वो बात करें ना। बांग्लादेश भी बुनियादी तौर पर मतलब हिंदुस्तान का हिस्सा था हमेशा से, ठीक है, लेकिन ये ये एक हिंदुस्तान की हिंदुस्तान की ये फराख दिली है कि उन्होंने पाकिस्तान के जुल्म से बंगालियों को ना सिर्फ बचाया बल्कि उनको अलग देश बनने दिया।
एम्पुटेशन एम्पुटेशन ऑफ सब कॉन्टिनेंट पे फिर तो हम तो सब कॉन्टिनेंट पे चले जाएंगे।
अगर उस वक्त भारत चाहता तो वो उनको अलग देश ना बनने देता, वो भारत इस पोजीशन में था, मगर भारत ने नहीं ऐसा किया। तो अब ये सिचुए सिचुएशन समझ नहीं है, भारत ने क्यों ऐसा नहीं किया। भारत ने भी यूरोप का मजाज है भारत में भी कि भाई ठीक है, अब ये मूव ऑन पर हम बिलीव करते हैं। अब ये फ़लस्तीनियों को और उनके हामी जो ये ग्रोह हैं उनको समझना होगा कि भाई मूव ऑन होना होगा। अभी कई दहाइयों से हम देख रहे हैं, यासर अरफात के ज़माने से, इवन महमूद अब्बास के ज़माने तक फ़लस्तीनियों को कई ऐसे मौके मिले, उनको बेहतर लैंड मिली, वो नहीं ली उन्होंने। फिर इसराइली जो थे जिन्होंने एक्सटेंशन करनी थी उन्होंने एक्सटेंशन करनी। तो अब ये 2024 में जो आप जानना चाह रही हैं कि भाई इसके शुरू के ख़ास तौर पहले महीने में कहाँ ये बात जाती नज़र आ रही है, बात हमने शुरू की थी कि ये जंग अब गज़ा से फैलती हुई बैरूत में दाखिल हो चुकी है। तो बैरूत में यानी Lebanon में पहले भी ये इश्यूज चलते रहे हिजबुल्लाह की शक्ल में। अब ये जो हिजबुल्लाह हमास टाइप ग्रुप है, ये कभी भी उस रीजन में अमन नहीं होने देंगे। अब दुनिया का ये ख्याल कि इसराइल अमन नहीं होने देगा, ये दुनिया बहुत मुगालते में है। ये खुद फ़लस्तीनी ग्रुप्स, militant groups, Islamic Jihad, even इनके non sort of so called non militant group, वो आपस में ही एक दूसरे की टांगें खींचने में और इकतदार पे कब्जा करने में वो इतने लस्टी ग्रीडी हैं फिर वो सारे का सारा जो इल्ज़ाम है वो इसराइल पे डाल देते हैं। कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज तो इन पे ख़त्म है ना।
पावर का कुछ क्लस्टर इस तरह है कि जिसमें inter internal and external factors जो हैं वो अपनी अपनी जगह पे बहुत अहम हैं, लेकिन इसके साथ साथ हम ये नहीं कह सकते कि एक्सटर्नल फैक्टर ही है, ये इंटरनल फैक्टर भी है।
ज़्यादा इंटरनल फैक्टर्स हैं इनके, फिर इनके एक्सटर्नल फैक्टर्स भी हैं। एक्सटर्नल फैक्टर्स क्या हैं? एक्सटर्नल फैक्टर्स ऑफ कोर्स वो भी इस्लामिस्टों के साथ जुड़े हुए हैं। अगर आ, मतलब हमास हिजबुल्लाह को मदद ईरान की मिलती है वो एक्सटर्नल फैक्टर है। मुस्लिम ब्रदरहुड के जो डिफरेंट ग्रुप्स हैं अक्रॉस द बोर्ड उन उनसे मिलती है तो वो एक्सटर्नल फैक्टर है। तो इनके पास ना इंटरनल फैक्टर्स अच्छे हैं ना एक्सटर्नल फैक्टर्स अच्छे हैं। और सारा ये इल्ज़ाम इसराइल पे डाल के अपनी नाकामियों, अपनी हमाकतों का ये जो दूसरा ख़ास तौर पर मतलब ये बदकिस्मती से साउथ एशिया के मुसलमानों का या ये मिडल ईस्ट के जो प्रॉब्लमेटिक देश हैं उनके मुसलमानों का ये प्रॉब्लम बना हुआ है कि वो ये डाल देते हैं दूसरों पे इल्ज़ाम।
Economic issue economic and इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल इश्यूज बहुत जुड़े हुए होते हैं।
यस,
तो फ़लस्तीन हमेशा से वल्नरेबल रहा है, उसके पॉलिटिकल मसाइल तो अपनी जगह पे हैं, लेकिन बहुत बड़ा फैक्टर, इंस्टिगेटिंग फैक्टर जो है वो इकोनॉमिक रिसेशन भी रहा है।
इकोनॉमिक रिसेशन तो बहुत बात की बात है, इनके पास तो मैं नहीं समझता कोई इकोनॉमिक रिसेशन का कोई चक्कर है। इनके पास तो बेतहाशा पैसा है। विक्टिमहुड के नाम पे ये बिलियंस एंड बिलियंस डॉलर दुनिया से लेते हैं। ये तो एक वाहिद इलाका है जिसमें इकोनॉमिक क्राइसिस होना ही नहीं चाहिए था। इनको अब 2.2 मिलियन लोगों की वो गज़ा की पट्टी है और कुछ मतलब कुछ ऐसी ही पॉपुलेशन मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है, वो वेस्ट बैंक की है। छोटी सी पॉपुलेशन है, ठीक है, इनका इलाका भी बहुत छोटा है, मगर इनको बिलियंस एंड बिलियंस डॉलर मिलता है। इनको तो पैसे की कमी नहीं होनी चाहिए, इनके लीडर ही सब कुछ खा जाते हैं। तो ये जो हैं ये ये तो किसी तौर पर भी विक्टिमहुड कार्ड नहीं खेल सकते। इनके जो इर्द गिर्द के अरब देश हैं वो इतने अमीर हैं कि अमेरिका और यूरोप के अवाम भी तरसते हैं उस इमारत को देखने के लिए। अगर ये ढंग से इंसानों की तरह इनकी लीडरशिप फ़लस्तीनियों के डिफरेंट ग्रुप्स की काम करना चाहे तो मैं दावे से कहता हूं कि सऊदी अरब, यूएई जैसे जो अमीर तरीन देश हैं दुनिया के, वो पहले भी इनको पैसा देते हैं, ये इनकी लीडरशिप खा जाती है। तो इनके पास तो यूरोप से, अमेरिका से बेतहाशा विक्टिमहुड का फंड मिलता है। फिर इनके जो अपने अरब जो जो इनके भाई बंद देश हैं वो भी इनको पैसा देते हैं और वो बेतहाशा दें अगर ये इनकी लीडरशिप ये टेररिज्म के रास्ते से हट जाए।
इसराइल हमास जंग के तनाज़ा की आड़ में यमनी हूतियों ने रेड सी के अंदर बहरी जहाज़ों पर हमले बढ़ा दिए हैं और जवाबन अमेरिका के एक हमले में दस हूती हलाक हुए हैं। क्या अमेरिका और इत्तेहादी हूतियों पर काबू पा सकेंगे?
देखिए, हूतियों का जो मामला है ये एक इस्लामिस्ट गवर्नमेंट यमन में लाना चाह रहे थे, किसी हद तक ये ला भी चुके हैं। और सऊदी अरब, यूएई ने इनके साथ मुकाबला किया, चूँकि हूतियों को भी अमदाद हासिल थी इनकी ईरान की। तो काफ़ी हद तक सऊदी अरब ने इन पे काबू पाया। और उस पर दुनिया में चीख चहाड़ा भी बहुत हुआ। इवन प्रेसिडेंट बाइडन ने भी एक बार सऊदी अरब को धमकी दी थी, ख़ास तौर मोहम्मद बिन सलमान को, सॉर्ट ऑफ के आपके हाथ यमनी हूतियों या यमनियों के कत्ल आम से रंगे हुए हैं। तो इस तरह की बातें की। ये इंटरनेशनल रेटरिक होता है, ये तो अपना चलता ही रहता है। लेकिन अभी ये जो रेड सी का मामला है, ये ज़ाहिर है ये भी इस्लामिस्ट हैं। मैंने पिछले शो में कहा था कि भाई ये असल में ये कार्रवाइयाँ इसलिए कर रहे हैं कि ये बताना चाह रहे हैं कि भाई बात ये है कि ये जो इस ख़ित्ते में हम भी हैं, हमें भी ना बोलें, ये सिर्फ ये बताना चाह रहे हैं। और ये आड़ ले रहे हैं फ़लस्तीनियों की। अच्छा, फिर ये होता है कि इनकी चूँकि इस्लामिस्ट हुकूमतें हैं तो इनको फिर ये इस तरह के काम करने पड़ते हैं कि जी फ़लस्तीन में कुछ हो गया तो ये एक फ़ैशन होता है इनके देशों में, ओके जी अच्छा अब हम आवाज़ उठाएंगे, हम कुफ़ार का ख़ात्मा कर देंगे। अच्छा, ये जो कुफ़ार के ख़ात्मे वात्मे वाली अब ये ख्वाहिशें जो है ना, सऊदी अरब जो सबसे बड़ा इस्लाम का आ, मतलब सेंटर है और जो सबसे बड़ा पावरफुल इस्लाम का मुल्क है, उसमें कोई इस तरह का खब्त नहीं है। They are on the right path. वो मतलब इस्लाम को स्पिरिचुअल लेवल पे डील करते हैं, बाकी प्रोग्रेस की बात करते हैं। तो अब ये हूती जो हैं, ये चूँकि इनका काम ही यही है कि इन्होंने वो ही जो है बदमाशी करनी है, दादागिरी करनी है। तो एनी हाउ इस सारे खेल तमाशे में अब अमेरिका ने दस हूती जो हैं वो मारे हैं, चूँकि दुनिया का ट्रेड इससे मुतासर हो रहा है। भारत के वॉर, भारत के जो शिप्स थे, जो मैं वॉरशिप कह रहा था, भारत के शिप्स जो सामान लेके जा रहे थे उस पर इन्होंने हमला किया। फिर भारत ने अपने वॉरशिप्स भेजे रेड सी में। तो अभी एक जर्मन कंपनी है जो ये जहाज़ों की जो माल बरदार जहाज़ हैं उसकी सबसे बड़ी है, तो उन्होंने इंश्योरेंस बढ़ा दी है। सिक्योरिटी के बारे में उन्होंने कहा है कि हम हम कोई गारंटी नहीं देंगे, अगर हम पे सामान हमारे जहाज़ों पे आपने अगर लादना है तो देर इज़ नो गारंटी। तो ज़ाहिर है वो रेट्स बढ़ रहे हैं, डिले हो रहा है। तो अभी अमेरिका ने नए साल के शुरू में ये एक एक्शन किया और दस हूती जो हैं वो मारे गए हैं। तो इससे ये अंदाज़ा होता है कि ये कोलिशन फोर्स बनी हुई है ट्वेंटी देशों की, जो ये कह रहे हैं कि हम ये हूतियों की बदमाशी को रोकेंगे। तो अब देखते हैं कि अमेरिका के इस एक्शन के बाद हूती कितना रुकते हैं।
आई थिंक बैक डोर डिप्लोमेसी भी चल रही होगी। डिप्लोमेसी से मेरी मुराद ये है कि कोई ना कोई negotiation, bargain through Arab countries चल रही होगी, क्योंकि ये एक दूसरे के साथ लड़ते भी रहते हैं, मगर साथ साथ ये बातचीत भी करते हैं कि हमें कहीं ना कहीं से पैसा मिल जाए, कोई हमारे मुतालबात पूरे हो जाएं, तो ये सारा खेल तमाशा है।
बहरहाल ये एक मुश्किल सूरत हाल तो है ही। ये ज़ाहिर है कि सी पोर्ट हो या एयरपोर्ट हो, आप किसी भी चीज़ को डिस्ट्रैक्ट कर दें, डिस्टर्ब कर दें, तो उससे हर चीज़ को रिलेटेड होती है। चलिए, नए साल के साथ हम देख रहे हैं कि रूस Ukraine पर अपने अटैक बढ़ा रहा है। क्या इस साल के शुरू में Ukraine को अमेरिका और यूरोप से खातिर ख्वाह मदद मिल सकेगी कि वो रूस का मुकाबला कर सके? यानी इन अदर वर्ड्स हम क्या हम ये देख रहे हैं कि ये जंग जो है अब चल सो चल है और इसके अंदर जो पावर्स एक दूसरे के साथ कोलाइडेड हैं वो इसी तरह चल रही हैं हेल्प के साथ एक दूसरे की?
देखिए, ये मसला हम हर बार ही करीब डिस्कस करते हैं, चूँकि ये मसला ख़त्म होने को नहीं आ रहा तो इसलिए डिस्कस भी करना पड़ता है। साल के 2023 के बिल्कुल आखिर में और अब शुरू में रूस ने Ukraine पे अटैक्स बढ़ा दिए हैं और रूस का ये कहना कि हम रिवेंज लेंगे, कुछ इलाकों पे Ukraine ने कब्ज़ा करने की कोशिश की थी, कब्ज़ा तो नहीं, अपने ही इलाके वापस लेने की कोशिश की थी। रूस का ये कहना है कि वो हमारे ही इलाके हैं जिसमें हमने कब्ज़ा किया था। तो अब रूस कुछ छोटे मोटे इलाके दोबारा छीनने में कामयाब हो गया है। रूस इस वक्त ज़रा उसका पलड़ा भारी है इस सारे तनाज़ा में, क्योंकि Ukraine को पैसा नहीं मिल रहा, अमदाद नहीं मिल रही। और मेरा ये मौक़िफ़ आपके साथ बातचीत में पिछले शो में भी था और आज भी है कि ये जो आ, मसला है अब Ukraine के लिए ज़्यादा चैलेंजिंग होगा, क्योंकि एक तरफ तो ये हमास और इसराइल की जंग में यूरोप वहाँ पे भी उलझा हुआ है, वेस्ट वहाँ पे भी उलझा हुआ है, क्योंकि वो आ, इनके साथ है, इसराइल के साथ है। ठीक है, अमेरिका के अलावा सभी यूरोपियन मुल्क इसराइल से सीज़ फायर की बात कर रहे हैं, मगर कोई भी यूरोपियन मुल्क हमास को तो हीरो नहीं कह रहा ना, तो वो उनके साथ हैं। लेकिन यहाँ पे असल में दो साल से ये कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। मेरे नज़दीक ये जो रूस और Ukraine का कॉन्फ्लिक्ट है ना, ये इसराइल और हमास के कॉन्फ्लिक्ट से ज़्यादा बड़ा कॉन्फ्लिक्ट है, इसलिए कि वेस्ट डायरेक्ट इन्वॉल्व है इसमें, रूस के साथ जंग में डायरेक्ट, या चलें इनडायरेक्ट भी अगर इन्वॉल्व है तो ऑलमोस्ट डायरेक्ट इन्वॉल्व है। अब इसराइल के साथ वेस्ट हमदर्दियां रखे हुए हैं, अमेरिका डायरेक्ट इसराइल के साथ इस जंग में इन्वॉल्व है, लेकिन यूरोपियन यूनियन कोई असला नहीं दे रहे इसराइल को, अमेरिका दे रहा है। यूरोपियन यूनियन पैसा दे रहा है इसराइल को, वो भी आ, मतलब इतना ज़्यादा नहीं, ज़्यादा अखलाकी अमदाद है। इधर Ukraine को तो अमदाद भी पैसे की सूरत में भी, असले की सूरत में भी, यूरोपियन यूनियन की भी और अमेरिका की है, तो ये ज़्यादा बड़ी जंग है।
इसमें यूरोप या western world directly and indirectly both ways involved है रूस के साथ जंग में। लेकिन अब दो साल के बाद उनको ये अंदाज़ा हो रहा है कि भाई ये हम भी फंस गए हैं। अगर रूस फंसा हुआ है तो हम भी फंस गए हैं। तो रूस के पास तो कोई ऑप्शन नहीं है। अब ये ऑप्शन ढूँढने की कोशिश कर रहे हैं वेस्टर्न वर्ल्ड, मुझे दिख रहा है ऐसे कि भाई किसी तरह से हम Ukraine को अपनी अमदाद का हाथ रोक के, हो सकता को बैक बैक डोर डिप्लोमेसी शुरू हो या शुरू करें कि एग्जिट स्ट्रेटजी रूस को भी मिले और वेस्टर्न वर्ल्ड को भी मिले, ताकि फेस सेविंग मिल सके उन दोनों को और ये जंग से आहिस्ता आहिस्ता बाहर आ सकें।
चलिए अब हम वापस आते हैं अपने भारत की तरफ। तो भारत में नया साल चढ़ते ही राम मंदिर की इफ्तिताह की तैयारियां जोर पकड़ गईं। एक खातून मुसलमान राइटर सबा नकवी ने राम मंदिर को बकवास कह दिया। वो चाहती हैं कि भारतीय मीडिया पर इसराइल हमास जंग के तनाज़र पर ज़्यादा बातचीत दिखाई दे और इसराइल की मजम्मत भारत की तरफ से हो। उनका ये भी कहना था कि भारतीय मीडिया को राम मंदिर की चर्चा करने की बजाय बड़े इशू पर बात करनी चाहिए। उनके नज़दीक दुनिया का सबसे बड़ा मसला हमास इसराइल की जंग है।
देखिए, ये <clears throat> जो मसला है, अब मिस सबा नकवी का एक वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पे वायरल है और उस वीडियो क्लिप में वो कह रही हैं कि ये जो पूरा भारत का मीडिया है वो राम मंदिर के गिर्द ही घूम रहा है, इस बकवास से बाहर निकलें। I am sorry to use this word, ये उनके वर्ड्स हैं। तो वो ये कहती हैं दुनिया बड़े बड़े मसाइल हैं, ये इसराइल और हमास का मसला है। तो फिर मैं मिस सबा नकवी के Twitter अकाउंट पे गया, मैं उनकी टाइम लाइन पे गया, तो मैंने देखा कि गुज़श्ता ढाई तीन महीनों में ये जो हमास की टेररिज्म के बाद जंग शुरू हुई, उसमें उन्होंने मतलब टाइम टू टाइम टोटल वो रही हैं मतलब एंटाई इसराइल, एंटाई इसराइल, बगैर किसी मसले को समझे। अच्छा, फिर वो जो सात अक्टूबर और उसके आसपास के दिनों में मुझे कोई उनकी ऐसी ट्वीट नज़र नहीं आती, या मैं मिस कर गया हूँ, मुझे तो नज़र नहीं आई, जिसमें उन्होंने कहा हो कि भाई हमास ने टेररिज्म की है। तो मैं तो इस तरह जो ये बातें करते हैं ना, तो उनको इस तरह पकड़ता हूँ और जज करता हूँ और इन्वेस्टिगेट करता हूँ उनके ख्यालात को। तो मुझे तो पता चल गया कि वो वही मतलब एक मुकाम पे जो हैं कांग्रेस पार्टी की लीडर राहुल गांधी की बहन प्रियंका, उन्होंने एक ट्वीट दिया जब दस हज़ार फ़लस्तीनी मारे थे, तो उन्होंने मतलब मजम्मत की थी एक ट्वीट में, तो उन्होंने बड़ी उसकी चर्चा की मिस सबा नकवी ने। तो उससे मुझे अंदाज़ा हुआ कि वो अपनी लाइकिंग डिसलाइकिंग की बुनियाद पर पॉलिटिक्स को देखती हैं। खैर, वो जो राइटर कम एक्टिविस्ट हैं, वो इतनी इम्पोर्टेंट तो नहीं, इतनी लंबी उन पर बात की जाए, मगर उनका राम मंदिर के हवाले से एक डेरोगेटरी वेरी नेगेटिव शब्द कहना वो वो बड़ा ही ख़तरनाक है। वो इसलिए कि ये वो लोग हैं जो इस्लामोफोबिया का मैंने इनको देखा हुआ है, ये बहुत सारे इस तरह के लोग हैं भारत में जो सबसे ज़्यादा शोर मचाते हैं। ये लोग समझते हैं कि जो इनका पॉलिटिकल नैरेटिव है या जो इनकी लाइकिंग डिसलाइकिंग है वो हक है। ठीक है, मेरा मसला ये होता है। अब अगर वो हक है तो इसराइल पे जो हमास ने टेररिस्ट और सैवेजरी की थी वो, वो उस उस हक को तो पहले माने ना, जिसकी वजह से ये सारे का सारा मामला नया शुरू हुआ।
और फिर लैंग्वेज जो यूज़ की है वो
अच्छा, फिर उसके बाद जब ये आ, आ, मतलब इनकी पूरी पॉलिटिकल जो नैरेटिव ही एंटाई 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 है, तो फिर इन लोगों की कोई क्रेडिबिलिटी नहीं रहती। अच्छा, I don't care इनकी कोई क्रेडिबिलिटी हो या ना हो, मेरे पास या किसी के पास भी इतना वक्त नहीं है कि इस तरह के हज़ारों लोगों को हम डील करते फिरें। डील तब करना पड़ता है जब ये भारत की जो हिंदू सिविलाइजेशन है उसके ख़िलाफ़ मॉकरी कर रहे होते हैं, डेरोगेशन कर रहे होते हैं। तो ये वो लोग हैं कि जब ज़रा सी वो नूपुर शर्मा की एक बात थी जो जो उन्होंने एक हदीस कोट की थी, तो इस पे ये सारे के सारे लोग कि देखिए ये हिंदुत्व जो है वो वो कितना ख़तरनाक है, ये फलां हो गया, डीम हो गया। अच्छा, इनको अपने लफ्ज़ों की कोई समझ नहीं है, वो इनको अपने लफ्ज़ नहीं पकड़ाई देते। इनका ये ख्याल है कि हम देवियों को, देवताओं को, मंदिरों को, हिंदू लॉर्ड्स को, हिंदू देवियों को जो मर्जी बुरा भला कहते फिरें वो हमारा हक है, लेकिन कोई हमारे दीन के हवाले से ज़रा कुछ कह के दिखाए। अब ये इसराइल और हमास की जंग के चक्कर में ये कोई ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट नहीं है, ये ये बाकायदा खुद खुद ये बड़े लिबरल बनते हैं लोग कि हम बड़े लिबरल हैं, लेकिन ये बुनियादी तौर पर अंदर से इनके जैसे कहते हैं पेट में दाढ़ी होती है, अंदर से ये इस्लामिस्ट होते हैं। बल्कि ये जो बेचारे मौलवी टाइप लोग होते हैं ना, वो तो सीधे साधे लोग होते हैं, उनसे मुझे कोई गिला नहीं होता, उनके बारे में तो हमें पता होता है कि वेयर दे कम फ्रॉम। ये जो इस तरह के हैं ना, अंदर जिनके अंदर दाढ़ियाँ होती हैं, ये जो ये जो मॉडर्न जो जो मतलब इस तरह के बहुत सारे लोग, मैं सिर्फ एक एक शख्स की बात नहीं कर रहा, जो आपको अपेरेंटली बैठे वाइन विस्की भी पी रहे होंगे और फिर ये इस्लामोफोबिया की सबसे ज़्यादा बात करेंगे। इमरान खान उसकी एक मिसाल, जो मतलब जो अपने आप को चेरी पिकिंग ही नहीं, ये हॉलो एंड शैलो लोग हैं, जैसे इमरान खान है मिसाल के तौर पर, वो एक बिल्कुल जैसे जाहिल आदमी है, जो उसके स्कैंडल्स हैं वो सब स्कैंडल्स नहीं हैं, मैंने उसके साथ कुछ अर्सा काम भी किया हुआ, I know him personally.
चेरी पिकिंग होती है, चेरी।
वो मतलब करेक्टरलेस लोग होते हैं टोटली, और सबसे ज़्यादा रियासत मदीना बनाने के ख्वाहिशमंद होते हैं। और इसी तरह ये सारे के सारे लोग। तो मेरा इन पे ये होता है एतराज़। अभी मैं एक व्लॉग में एक अलग से इनके इस इशू पे ज़रा तफसीली बात करूँगा, लेकिन बहरहाल चूँकि ये एक लम्हा नहीं ज़ाया करते जब ये देखते हैं कि ज़रा सा कोई इनको शक हो कि कोई इस्लामोफोबिया टाइप चीज़ हो गई है, ये फिर शोर वावेला कर देते हैं।
नया साल शुरू होते ही पाकिस्तान के निगरान वज़ीर आज़म ने बलोच मार्च के रिश्तेदारों को दहशतगर्द कह दिया। चलिए, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में धुआंधार खिताब करते हुए बताया कि पाकिस्तान इकहत्तर वाला पाकिस्तान नहीं जो टूट गया था। अब पाकिस्तान को कोई नहीं तोड़ सकता। अब ये नई एक सूरत हाल है, इस पर आप क्या तबसरा करना पसंद करेंगे?
देखिए, ये नई सूरत हाल बिल्कुल नहीं है, मतलब ये तो खैर एक रेटरिक है जो वहाँ पे चला आ रहा है। अब उनका ये कहना कि पाकिस्तान इकहत्तर में जो टूटा था वो वाला पाकिस्तान नहीं है, तो पाकिस्तान को इकहत्तर में किसी ने नहीं तोड़ा था, ख़ुद पाकिस्तान ने तोड़ा था, किसी ने नहीं तोड़ा था। और अगर अब पाकिस्तान टूटेगा तो कोई नहीं तोड़ेगा, खुद पाकिस्तान तोड़ेगा अपनी हरकतों की वजह से, अपने इस तरह के गैर जिम्मेदाराना बयानात की वजह से, जो अभी पाकिस्तान के इस नाम निहाद वज़ीर आज़म, निगरान वज़ीर आज़म दी है। इस पर भी मैं एक व्लॉग अलग से कर रहा हूँ, तफसीली इस पर बात कर रहा हूँ। तो ये मिस्टर काकड़ का जो जो अंदाज़े बयान था वो इतना जाहिलाना था, इतना अफसोसनाक था। वो ये कह रहे हैं कि ये जो आ, आ, ये जो बलोच मार्च करने वाले लोग हैं ये लवाहिकीन हैं दहशतगर्दों के, और वो कहते हैं कि ये लवाहिकीन भी अगर हैं दहशतगर्दों के तो भी उनको प्रोटेस्ट करने का हक है, मगर हम उनके लवाहिकीन यानी उनके लवाहिकीन जो दहशतगर्दी कर रहे हैं, यानी उनके इन इन ख़वातीन, मोस्टली बेचारी ख़वातीन आई हैं, इन ख़वातीन, बच्चों, बच्चियों, बूढ़ी औरतों के जो शौहर हैं, जो बेटे हैं, जो उनके बाप हैं, ये सब के सब दहशतगर्द हैं जो हज़ारों की तादाद में या तो मारे जा चुके हैं या लापता हैं। वो ये कह रहे हैं कि उनको तो हम नहीं छोड़ेंगे। अच्छा भाई, अगर आप उनको आप समझते हैं दहशतगर्द हैं तो एक सवाल इनसे सभी पूछ रहे हैं, पाकिस्तान के लोग भी पूछ रहे हैं कि भाई वो अदालतों में आप उनके नाम पेश करें, लिस्ट पेश करें, आप बताएं उनके ख़िलाफ़ जो चार्जेस हैं वो वहाँ पे पेश करें। ये कह देना सिंपली जी कि वो दहशतगर्द थे, हमने उनको गुम गुम कर दिया, दुनिया में ऐसा तो कहीं नहीं होता।
दुनिया में अगर किसी के ऊपर कोई किसी रियासत का या किसी इदारे का किसी के ऊपर कोई इल्ज़ाम है, उसको गिरफ़्तार करके अदालत में पेश किया जाता है। इल्ज़ाम तो अदालत में जब तक पेश नहीं होगा तो इल्ज़ाम तो तब होगा। जब अदालत उस पर कोई वर्डिक्ट देगी तो फिर जुर्म होता है। तो वो तो इल्ज़ाम के भी अभी ज़ेर असर नहीं है। उनका तो पता ही नहीं है कि वो कहाँ पे हैं, कहाँ नहीं है। किसी को आपने पकड़ा, मुलजम होता है पहला उसका स्टेप, उसके खिलाफ एक चार्ज शीट होती है कि भाई ये चार्ज शीट है, तुम अपने लॉयर को कंसल्ट करो, तुम्हारा लॉयर इसको डील करेगा। ये होता है इल्ज़ाम। उसके बाद फिर अदालत का फैसला है कि उसको बरी करे या उस पर जुर्म सरजद करे। वो तो कोई मरहला ही नहीं आता। अब ये शख्स जो है, जो अपने आप को नाम निहाद पढ़ा लिखा कहता है, मैं अपने व्लॉग में इसके पढ़े लिखे होने की बात को तफसील से बयान करूँगा। ये ये जो शख्स है, ये ये बुनियादी तौर पर एक इंतहाई जाहिलाना बात कर रहा है और जिसकी पाकिस्तान में काफ़ी मजम्मत हो रही है। अब फिर मैं इस बात को दोहराऊंगा कि इसका ये कहना कि ये इकहत्तर का पाकिस्तान नहीं है कि नौ महीने में अलग कर दिया था भारत ने, ये बीस साल से कर रहे हैं। अच्छा, ये बीस साल से स्ट्रगल बलूचिस्तान में नहीं चल रही, हालांकि ये खुद बलोचिस्तान में पला बड़ा है, है ये पश्तून शख्स, पश्तून फैमिली से। ये स्ट्रगल तो बीस साल से कहीं ज़्यादा चल रही है। और फिर पाकिस्तान ने, मैं फिर दोबारा दोहराऊंगा कि उस वक्त भी पाकिस्तान की आर्मी, पाकिस्तान के सियासतदानों ने पाकिस्तान को तोड़ा था। ख़ासतौर पर ये जो आज का पाकिस्तान है, इसके सियासतदानों ने, शेख मुजीबुर रहमान ने नहीं तोड़ा था। शेख मुजीबुर रहमान ने तो मुतालबा किया था, जब इन्होंने जुल्म किए तो फिर मुक्ति बाहिनी के ज़रिए उन्होंने भारत से मदद ली और बांग्लादेश बना। अब जो है, अब भी अगर कुछ पाकिस्तान को कुछ हुआ तो इन्हीं की वजह से होगा। मेरा एक और यहाँ पे सवाल भी है जो पाकिस्तानियों को सोचना चाहिए। मेरी कोई ख्वाहिश नहीं है कि पाकिस्तान टूटे, मगर पाकिस्तान जिस तरह चल रहा है, क्या ये कोई उम्दा पाकिस्तान है जिसमें लोगों को लापता किया जा रहा है, जिसमें इवन इमरान खान की जमात, जिनसे मैं काफ़ी इख्तलाफात करता हूँ, मगर उनकी लीडरशिप, उनके आम कारकुनों के साथ जो जुल्म हो रहा है, ये वतीरा होता है किसी रियासत का। आ, मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान जिस तरह चल रहा है उस सूरत में पाकिस्तान के लिए कोई बेहतरी होगी। मेरा ये मसला ही नहीं है कि पाकिस्तान टूटता है, नहीं टूटता, कौन तोड़ता है, कौन नहीं तोड़ता। मेरी तो कोई ख्वाहिश ही नहीं है पाकिस्तान टूटे। मेरी तो ये ख्वाहिश है कि पाकिस्तान एक पुरअमन देश के तौर पर, कौम के तौर पर रहे, मगर पाकिस्तानियों की, इनकी अपनी लीडरशिप की ऐसी हरकतें हैं, ऐसे करतूत हैं कि ये पाकिस्तान को 2024 तो क्या, अगले आने वाली एक दहाई में भी ये कभी भी सही ट्रैक पे नहीं चला सकते।
आज का बिला तकल्लुफ़ तबसरा करने का बहुत बहुत शुक्रिया। चेंजेस आती रहती हैं नए वक्त के साथ साथ, कोई पता नहीं होता हालात किस तरह हों। आप सब हमारे इस शो को देखते रहिए। आपका हमारे बिला तकल्लुफ़ शो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमारे TAG TV के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे इसी चैनल पर मौजूद डोनेट के बटन को क्लिक करके आप हमें PayPal, पेट्रियन या क्रेडिट कार्ड के ज़रिए डोनेट कर सकते हैं। Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.